shikhar dhawan को shubman gill से जलन होती थी। जी हाँ, shikhar dhawan ने हाल में एक स्टेटमेंट दिया है जहां उन्होंने कहा है कि जब shubman gill अच्छा खेल रहे थे तब मुझे उनसे जलन होती थी। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा है कि उनसे एक बार सवाल जब पूछा गया था एक इंटरव्यू में 2023 में जब उन्होंने इंटरव्यू दिया था, उनसे पूछा गया था कि shikhar dhawan अगर आप सेलेक्टर होते क्या खुद को चुनते या फिर आप shubman gill को चुनते। वहां पर shikhar dhawan ने बड़ा दिल दिखाते हुए नाम लिया था shubman gill का। काफ़ी वायरल उनकी ये बात हुई थी, कई सारे लोगों ने काफ़ी तारीफ की थी कि भाई बहुत बड़ा दिल है shikhar dhawan का, उन्होंने खुद को ड्रॉप करके shubman gill को चुना है। लेकिन अब रिटायरमेंट होने के बाद जब इंटरव्यू दिया है वहां पर उन्होंने कहा है कि भाई बिल्कुल जब shubman gill अच्छा खेलते थे तो उन्हें जलन होती थी, उन्हें एक्सेप्ट करने में कोई बुराई नहीं है। पूरी तरीके से वो मानते हैं कि जब वो अच्छा खेल रहे थे, shikhar dhawan टीम इंडिया से ड्रॉप हो चुके थे, उनके मन में वो jealousy वाला फैक्टर आ गया था कि भाई मैं टीम इंडिया से ड्रॉप हो गया हूँ, मेरी जगह ही लड़का खेल रहा है। इस इंटरव्यू में उन्होंने साफ तरीके से कहा है कि shubman gill उस दौरान शतक बना रहे थे, मैं जबकि सिर्फ पचास रन ही बना पा रहा था। उन्होंने कहा है कि shubman gill उस वक्त दो फॉर्मेट खेल रहे थे, मैं एक ही फॉर्मेट खेल रहा था, टीम में आता था फिर बाहर चला जाता था, जबकि shubman Gill regular team India के लिए खेला करते थे। तो jealousy फैक्टर मन में कहीं ना कहीं आ गया था, लेकिन उन्होंने कहा कि गुड विशेष मेरी हमेशा से shubman gill के साथ रही हैं। shikhar dhawan को जाना जाता है काफ़ी बड़ा दिल दिखाते हुए मैदान पर भी खेलते थे, काफ़ी दिलदार खिलाड़ी रहे हैं। अपने निजी जीवन से लेकर क्रिकेटिंग करियर तक हर जगह उन्होंने बड़ा दिल दिखाते हुए ही चीज़ों को आगे लिया है। और जब इस स्टेटमेंट दिया है तो उनके जितने फैंस हैं बड़ा पॉजिटिवली उन्होंने लिया है कि भाई ठीक है, एक इंसान है जो टीम इंडिया से ड्रॉप हो गया, उसके बाद उसकी जगह पर कोई खेल रहा है, तो jealousy फैक्टर आना बड़ी एक ऑब्वियस सी बात है। मतलब उसको निगेटिव तौर पर जैसे हम देखते हैं सोशल मीडिया पर ले लिया जाता है, ट्रोलिंग शुरू हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। shikhar dhawan की जितनी भी फैन फॉलोइंग है, लोगों ने बड़ा पॉजिटिवली उस कमेंट को लिया है। shikhar dhawan ने क्या कहा था डिटेल में आपको पूरी बात बताते हैं। shikhar dhawan ने कहा था, जब shubman gill खेल रहा था तो जलन होती थी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं होती थी, होती थी। जब मुझसे शुभमन के बारे में पूछा गया था तो उस वक्त शुभमन दो फॉर्मेट खेल रहा था, टी ट्वेंटी भी और टेस्ट भी, जबकि मैं सिर्फ एक फॉर्मेट खेल रहा था। मैं आता था और जाता था, वो बंदा दोनों फॉर्मेट में अच्छा कर रहा था, उसकी परफॉर्मेंस अच्छी थी, वो शतक बना रहा था, मेरे सौ नहीं बन रहे थे जबकि मेरे पचास ही बन रहे थे। तो मैंने वो कहा था कि shubman gill को मौका मिलना चाहिए मेरी जगह पर। आपको बता दें कि 2022 दिसंबर वो मौका था जहां पर आखिरी बार shikhar dhawan खेलते हुए नजर आए थे और 2022 ही वो साल था जहां पर shubman gill हजार से ज्यादा रन बनाकर खड़े हुए थे टीम इंडिया के दरवाजे पर। तीनों ही फॉर्मेट वहां से shubman gill खेलने लगे, जबकि shikhar dhawan को एक एक करके फॉर्मेट से बाहर कर दिया गया। पहले वो टेस्ट से ड्रॉप हुए, उसके बाद वो टी ट्वेंटी टीम से, फिर ओडीआई टीम से भी अपनी जगह खो बैठे और अब 24 अगस्त 2024 को उन्होंने क्रिकेट से संन्यास का ऐलान कर दिया है।